हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में। प्यारे दोस्तों, मुंगेर विश्वविद्यालय से कुल मिला के पांच सबसे बड़ी खबर निकल के आ रही है, जो कि समस्त विद्यार्थियों के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। आज का वीडियो एक ही वीडियो में सारे न्यूज़ को कवर करूंगा, इसलिए वीडियो छोड़ के मत जाना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, क्योंकि आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है आज का वीडियो। आज के इस वीडियो में बात करेंगे हम लोग B A B S C B com part one और पार्ट टू वाले बच्चे अपना एग्जाम यानी कि परीक्षाएं तिथि क्या रहने वाली है और आप लोग अपना एडमिट कार्ड कब से प्राप्त करोगे, ये एडमिट कार्ड ऑनलाइन प्राप्त करोगे या ऑफलाइन, इसके ऊपर भी चर्चा की गई है आज के इस वीडियो में। साथ ही साथ प्यारे दोस्तों, आप बहुत ज़्यादा सवाल आ रहा था कि एग्जाम पैटर्न क्या रहने वाला है, हम लोगों का ऑब्जेक्टिव हो गया सब्जेक्टिव। ये सवाल इसलिए तैयार हो रहा है क्योंकि फरवरी के फरवरी में कहा गया था मुंगेर विश्वविद्यालय प्रशासन के द्वारा फाइनल ईयर को छोड़कर, जी हाँ फाइनल ईयर को छोड़कर जो है बाकी परीक्षाएं जो है ओ एम आर पे ली जाएंगी, यानी कि ऑब्जेक्टिव पैटर्न चलने वाला है। इसलिए विद्यार्थियों में जो है कन्फ्यूजन की स्थिति बनी हुई है। वहीं बात कर ली बी एस सी और बी कॉम पार्ट थ्री वाले बच्चों का रिजल्ट प्रकाशित कर दिया गया। वहीं बी ए पार्ट थ्री वाले बच्चे यानी कि आर्ट्स वाले बच्चे अपना रिजल्ट क्यों नहीं देख पा रहे हैं, इन्हें अपने रिजल्ट का इंतजार है, ये अपना रिजल्ट कब और कैसे देख पाएंगे, सर्वप्रथम इसी पर हम लोग चर्चा करेंगे। फिर हम लोग एग्जाम, एडमिट कार्ड, इसके बाद एग्जाम पैटर्न क्या रहने वाला है, इनके ऊपर चर्चा करेंगे। तो पहले जानते हैं पार्ट थ्री वाले बच्चे। इसके बाद चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको मुंगेर विश्वविद्यालय की प्रत्येक अपडेट मिलता रहे। साथ ही साथ यहाँ पर आपको ऑनर्स पेपर, वो सब्सिडरी पेपर के नोट्स, वो सेशन भी प्रोवाइड करवाए जाते हैं, वो भी बिल्कुल निःशुल्क। इतने सारे बेनिफिट मिल रहे हैं तो सब्सक्राइब करना बनता है यार, सब्सक्राइब करो और हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लो ताकि आप कोई भी सवाल कभी भी कर सकते हो। एजुकेशन संबंधित आपके प्रत्येक सवाल के जवाब इस चैनल के माध्यम से दिए जाते हैं। तो आइए प्रारंभ करते हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि बीएससी पार्ट थ्री और बीकॉम पार्ट थ्री का रिजल्ट प्रकाशित हो चुका है, वहीं बात कर ले पार्ट थ्री वाले आर्ट्स वाले बच्चे अपना रिजल्ट इंतजार कर रहे हैं। तो साइंस और कॉमर्स का रिजल्ट पहले हो चुका जारी, तेजी से चल रहा है कॉपी चेकिंग, पच्चीस अप्रैल तक आएगा स्नातक पार्ट थ्री का आर्ट्स का रिजल्ट। एक बार फिर से ध्यान दीजिएगा आप सभी, मुंगेर विश्वविद्यालय आगामी 25 अप्रैल तक स्नातक पार्ट थ्री का शैक्षणिक सत्र की बात करें दो हज़ार अठारह से इक्कीस के कला संकाय का रिजल्ट जारी कर सकता है। इसके लिए परीक्षा विभाग पूरे जोर शोर से जुटा हुआ है। वहीं मूल्यांकन कार्य का बहिष्कार करने वाले शिक्षकों के कार्य पर वापस लौटने के साथ ही दोबारा युद्ध स्तर पर उत्तर उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन आरंभ कर दिया जाएगा। देखिए, आप लोगों के रिजल्ट में इसलिए लेट हुआ कि आपका जो कॉपी चेकिंग का कार्य था वो पूर्ण रूप से संपन्न नहीं हो पाया था और बहुत सारे शिक्षक के द्वारा बहिष्कार भी किए गए थे कॉपी मूल्यांकन के कार्य में, जिसके वजह से आप लोगों को जो है इंतज़ार करना पड़ा। परंतु प्यारे दोस्तों, आप लोगों को घबराने की बात नहीं है, ठीक है। आप लोगों का रिजल्ट जो है पच्चीस अप्रैल से पहले प्रकाशित किया जाएगा और जैसे ही रिजल्ट प्रकाशित किया जाएगा इस चैनल के माध्यम से मैं आपको रिजल्ट जो है लाइव दिखाने का काम करूंगा। और आपके परीक्षा नियंत्रक क्या कहते हैं थोड़ा उनको भी सुन लेते हैं। तेज़ी से चल रहा है उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन का कार्य और वहीं पार्ट थ्री कला संघ के उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन कार्य तेज़ी से जारी है और आगामी 25 अप्रैल तक पार्ट थ्री का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। इसके साथ ही पूर्व में संपन्न बी सी ए पार्ट वन का परीक्षा रिजल्ट भी 25 अप्रैल तक जारी कर दिया जाएगा। आपके यानी कि जो परीक्षा नियंत्रक है डॉक्टर रामशीष पूर्वे, उन्होंने बताया, ठीक है। अब बात करते हैं फाइनली हम लोग पार्ट वन और पार्ट टू की परीक्षाएँ कब से ली जाएंगी। तो प्यारे दोस्तों, ये सारा कुछ जानने से पहले कुल मिला के बात कर ले हम लोग तो सत्तर हज़ार के करीब, जी हाँ सत्तर, अभी तक में कुल मिला के सत्तर हज़ार के करीब जो है पार्ट वन, पार्ट वन और पार्ट टू मिला के जो है बच्चों ने परीक्षा फॉर्म भरा है। जी हाँ, दोनों ईयर्स को मिला के कुल मिला के सत्तर हज़ार बच्चों ने परीक्षा फॉर्म भरा है, ठीक है। और पार्ट वन में कुल मिला के जो है चौंतीस हज़ार से ज़्यादा बच्चों ने परीक्षा फॉर्म भरा है। वहीं पार्ट टू में जो है कुल मिला के तीस हज़ार के करीब विद्यार्थियों ने परीक्षा फॉर्म भरा है, ठीक है। वहीं जो है साइंस आर्ट्स में जो है संख्या ज़्यादा है, ठीक है। आर्ट्स में काफ़ी ज़्यादा संख्या ज़्यादा है बच्चों की, पचास हज़ार के करीब बच्चों की संख्या है, यहाँ पर आप सभी देख सकते हो, ठीक है। एक, एक पचास हज़ार के करीब जो है पार्ट वन और पार्ट टू मिला के आर्ट्स में संख्या बच्चों की संख्या है। इसके बाद बात कर ले साइंस संख्या में तो सात हज़ार के करीब बच्चों की संख्या है। इसके बाद वाणिज्य में कुल मिला के बारह सौ पचासी बच्चों ने अभी तक परीक्षा फॉर्म भर चुका है। तो प्यारे दोस्तों, अब फाइनली यहाँ पर बात आती है कि आप लोगों की परीक्षाएँ कब से ली जाएंगी। तो जैसा कि बहुत सारे छात्र संगठनों से बातचीत के दौरान उन्होंने बताया, उन्होंने बताया कि आप लोगों की परीक्षाएँ जो है वो मई, जी हाँ मई में जो है प्रारंभ कर लिया जाएगा, ठीक है। मई में प्रारंभ कर लिया जाएगा और मई के सेकेंड वीक तक, ये एक अनुमानित तिथि है, मई के सेकेंड वीक तक आप सभी को प्रवेश पत्र भी दे दिया जाना है। ये एक अनुमानित तिथि है, पूर्ण रूप से कन्फर्म नहीं किया जाना है। लेकिन मुंगेर विश्वविद्यालय जो है, मुंगेर विश्वविद्यालय जो है खुद को अपडेट करने, यानी कि खुद के, यानी कि खुद को पटरी पर लाने का काम करेगा, इसलिए जो है युद्ध स्तर पर जो है आप लोगों का एग्जाम लिया जाएगा, ठीक है। तो आप लोगों को घबराने की बात नहीं, आप लोगों की परीक्षाएं जो है अतिशीघ्र लिया जाना है। परंतु अब बात करते हैं हम लोग आपकी जो परीक्षाएँ होगी वो ऑब्जेक्टिव पैटर्न पे होगी, आप सब्जेक्टिव पैटर्न पे, इसके ऊपर चर्चा करते हैं, फिर जानते हैं कि आप लोग अपना क्या करना है आप लोगों को, ठीक है। देखिए, फरवरी में आप लोगों ने एक पेपर कटिंग पढ़ा था, उसमें दिया गया था साफ-साफ कि फाइनल ईयर को छोड़कर, फाइनल ईयर को छोड़कर जो है आ, बाकी परीक्षाएं जो है ओ एम आर पर लिया जाना है, ठीक है, ओ एम आर पर लिया जाना है। तो ओ एम आर के हिसाब से ही बच्चों ने अपनी तैयारी करी है, ठीक है। मैंने जो भी जो है बच्चों को जो नोट्स वो सजेशन दिया हुआ है वो ओ एम आर के हिसाब से दिया है, क्योंकि फरवरी में एक पेपर कटिंग आया हुआ था, उसमें कहा गया था कि आप ऑब्जेक्टिव पैटर्न पे एग्जाम लिया जाएगा, तो उसी हिसाब से मैंने नोट्स बनाया, बच्चों को फ्री में प्रोवाइड करवाया। तो बच्चों ने भी बहुत सारे गेस पेपर लेके भी तैयारी करी है। अब बात यहाँ पर करते हैं, देखिए इस पेपर कटिंग में भी कहा गया है कि विश्वविद्यालय में ओ एम आर सीट पर हो परीक्षा, ठीक है। आरडी कॉलेज शेखपुरा रविवार को मुंगेर विश्वविद्यालय शिक्षक संघ मंगोटा की कार्यकारिणी की बैठक हुई, जिसकी अध्यक्षता संघ डॉक्टर अब्दुल सलाम अंसारी ने संचालन महासचिव जो भी सर हैं, मुख्य अतिथि के रूप में मंगोटा के संरक्षक एवं भूटा के पूर्व महासचिव आनंद कुमार के अलावा फूटा के पूर्व, ये सब इस बैठक में पूर्व निर्धारित सत्रह बिंदुओं पर चर्चा की गई है। इसके अलावा दो अन्य प्रस्तावों को भी शामिल किया गया। साथ ही मुंगेर विश्वविद्यालय के शिक्षक संघ के लोगों को स्वीकृति किया गया है, ठीक है। सत्रह पूर्व निर्धारित विषय पर चर्चा हुई। इनमें सबसे पहले यह प्रस्ताव पारित हुआ कि क्या गया कि मुंगेर, मुंगेर विश्वविद्यालय में इस सत्र में पीजी विभाग की स्थापना हो तो तथा शोध प्रक्रिया भी शुरू किया जाए।
इसके बाद प्यारे दोस्तों यहाँ पर भागलपुर विश्वविद्यालय यानी कि उसे मुंगेर विश्वविद्यालय बैठक में यह निर्णय लिया गया है कि आगे भविष्य में विश्वविद्यालय की परीक्षा संचालन ओएमआर पर नहीं होना चाहिए। ठीक है, देखिए यहाँ पर कहा गया है साफ साफ यहाँ पर देख सकते हैं, बैठक में यह निर्णय लिया गया है कि आगे भविष्य में विश्वविद्यालय की परीक्षा का संचालन ओएमआर पर नहीं होना चाहिए, क्योंकि इसमें यह पता चल पाता है कि प्रश्नों का चयन किस प्रकार हुआ तथा उसके मॉडरेटर कौन थे। मुंगेर विश्वविद्यालय में हुई बैठक में कई बिंदुओं पर चर्चा की गई। तो देखिए प्यारे दोस्तों, हम भी कन्फ्यूजन की स्थिति में हैं, ऑल पेंशन यानी कि हम भी कन्फ्यूजन की स्थिति में है कि इस बार जो है परीक्षाएं जो होंगी ओएमआर सीट पर होगी, यानी कि सब्जेक्टिव पैटर्न पर होगा या ऑब्जेक्टिव पैटर्न पर, कुछ भी नहीं कर सकते। परंतु यदि हम फरवरी की बात करें, फरवरी में साफ साफ कहा गया था कि फाइनल ईयर को छोड़कर बाकी परीक्षाएं ओएमआर सीट पर लिया जाएगा, परंतु यहाँ पर कुछ और भी बोला जा रहा है। तो हम विश्वविद्यालय प्रशासन से बात करेंगे, ठीक है, उससे उनसे हम बात करेंगे कि ओएमआर सीट पर लोगे या सब्जेक्टिव पर आप इस बार एग्जाम लोगे। तो उधर से जो भी अपडेट निकल के आता है मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के सामने शेयर करने का काम करूंगा। परंतु आप लोगों से भी रिक्वेस्ट है कि आप अपने कॉलेज के प्रिंसिपल से मिलो और उनसे ये सवाल करो कि इस बार परीक्षाएं किस पैटर्न पर होगी, ताकि आप तैयारी कर पाओ, क्योंकि समय बहुत कम है और एग्ज़ाम अतिशीघ्र आप लोगों का लिया जाएगा, क्योंकि सेशन को पटरी पर लाना है विश्वविद्यालय प्रशासन के द्वारा, ताकि मुंगेर विश्वविद्यालय भी कहीं ना कहीं खुद को अपडेट कर सके। तो इसी तरह की अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye, take care, जय हिंद दोस्तों।